देखिए, मौसम विभाग से बड़ा अपडेट दिया गया है मौसम को लेकर। ऐसे में बिहार के साथ साथ कई सारे अनेक राज्यों को लेकर यह अपडेट है जो आपको हम इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। दर्शकों को बता दें कि भारतीय मौसम विभाग यानी कि I am D ने कहा है कि महाराष्ट्र, उड़ीसा, तटीय आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल और बिहार के कुछ हिस्सों में मानसून के चार दिन में पहुंचने की संभावना है। पश्चिम बंगाल और नॉर्थ ईस्ट के राज्यों को देखते हुए असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश में बारिश का रेड alert जारी किया गया है। इसके अलावा मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड और उड़ीसा में भी आज बारिश का अनुमान जताया गया है। मौसम विभाग ने कहा है कि एम पी के कई जिलों में चालीस किलोमीटर की रफ्तार से देखा जाए तो हवा चलेगी। ऐसे में जिस तरीके से खबरें आ रही इसको देखते हुए I am D ने उत्तर प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली, चंडीगढ़, जम्मू, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, राजस्थान, बिहार और झारखंड में हीटवेव का alert जारी किया है। प्रयागराज में लगातार दूसरे दिन तापमान सैंतालीस डिग्री के पार रिकॉर्ड किया गया है। छत्तीसगढ़ में गर्मी को देखते हुए कहीं ना कहीं देखा जाए तो समर वैकेशन पच्चीस जून तक बढ़ाई गई है और स्कूल को देखते हुए छब्बीस जून से खुलेंगे ऐसा बताया जा रहा है। जिस तरीके से खबरें आ रही इसको देखते हुए छत्तीसगढ़ में तेज गर्मी पड़ रही है। रविवार सोलह जून को रायपुर और जो राजनंदगांव है उसका कहीं ना कहीं टेम्परेचर उनतीस डिग्री रिकॉर्ड किया गया था। इसके चलते समर वैकेशन को देखते हुए पच्चीस जून तक बढ़ा दी गई है और ऐसे में इससे पहले राज्य सरकार ने गर्मी की छुट्टियां जो है बाईस अप्रैल से पंद्रह जून तक घोषित की थी। वहीं उड़ीसा में मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी ने कहा है कि जिस तरीके से मौसम की स्थिति जो है देखते हुए स्कूल कब खुलेगा इसका फैसला कलेक्टर करेंगे। मौसम विभाग के मुताबिक राज्य के कई जिलों में देखा जाए तो उन्नीस जून तक मौसम काफी गर्म और मौसम जो है कहीं ना कहीं भरा रहेगा। ऐसे में पंजाब में छियालीस डिग्री जो है वो कहीं ना कहीं देखा जाए तो वहीं दिल्ली में पैंतालीस डिग्री जो है वो कहीं ना कहीं नोट किया गया था। दिल्ली में सोमवार को पैंतालीस पॉइंट दो डिग्री सेल्सियस जो है तापमान दर्ज किया गया था। यह सीजन के औसत से कहीं ना कहीं छह पॉइंट चार डिग्री जो है ज़्यादा रहा है। वहीं पंजाब की अगर बात करें तो बठिंडा में छियालीस पॉइंट नौ डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया था। ऐसे में इसके अलावा पंजाब के अमृतसर, पटियाला और गुरदास में भी तापमान पैंतालीस डिग्री के ऊपर रहा है। मौसम विभाग की माने तो जिस तरीके से कहा गया है कि जिस तरीके से बारिश के दौर के बावजूद मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में अगले दो दिनों तक तापमान में गिरावट नहीं होगी, लेकिन उसके बाद टेम्परेचर दो से तीन डिग्री नीचे आ सकता है। इस बीच रविवार को भी देश के कई जिलों में बारिश हुई है। गुजरात के द्वारका में सबसे ज़्यादा बारिश देखने को मिली है। ऐसे में तेईस सेंटीमीटर बारिश दर्ज किया गया है। I am D ने कहा है कि नॉर्थ के दो राज्यों असम और मेघालय में सोमवार को दो सौ चार जो मिलीमीटर है कहीं ना कहीं देखा जाए तक बारिश हो सकती है। ऐसा में देखा जाए तो नॉर्थ ईस्ट के राज्यों को देखते हुए हफ्ते भर में तेज बारिश का दौर चल रहा है और ऐसे में सिक्किम के कुछ जिलों को देखते हुए सहित कई इलाकों में बाढ़ जैसे हालात बन चुके हैं। अरुणाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल और सिक्किम में भी दो सौ चार मिलीमीटर जो है बारिश दर्ज हो सकता है। ऐसे में जिस तरीके से खबरें आ रही इसको देखते हुए कई जगहों पर जो है कहीं ना कहीं देखा जाए तो मौसम विभाग का alert जारी किया गया है। देखा जाए तो अमूमन गुजरात में पंद्रह से बीस जून के बीच मानसून दस्तक देता है। ऐसे में इस बार जो है ग्यारह जून को ही गुजरात के नवसारी में मानसून वाली बारिश हुई है। अहमदाबाद मौसम केंद्र के वैज्ञानिक रामा श्रेय यादव ने कहा है कि साउथ वेस्ट डिस्टर्बेंस के चलते जो है मानसून आगे नहीं बढ़ पाया है। यह बीस जून तक अहमदाबाद और जो सौराष्ट्र है उसके कुछ इलाकों में सहित अन्य हिस्सों में अगले बढ़ आगे बढ़ेगा और ऐसे में पच्चीस जून तक सौराष्ट्र के अधिकांश हिस्सों को कवर करता है। तीस जून तक पूरे गुजरात को कवर करता है। I D M को देखते हुए उसके मुताबिक जो है कहीं ना कहीं अगले चार दिन में गुजरात के कई ज़िलों में देखा जाए तो आंधी चल सकती है। तो वहीं वलसाड, दमन, दादरा और नगर हवेली में उन्नीस जून को कहीं ना कहीं भारी बारिश होने की संभावना जताई जा रही है। देखा जाए तो अधिकतम तापमान जो है कई सारे जगहों पर अनेकों तरह का देखने को मिला है। ऐसे में अब जाकर जिस तरीके से खबरें आ रही इसको देखते हुए कहीं ना कहीं मानसून को देखते हुए बड़ा अपडेट आपको हमने दिया है, जहां हमने आपको बताया है कि जिस तरीके से तापमान में गिरावट आएगी ऐसे में बिहार में गर्मी का कहर लगातार जारी है। देखिए बिहार की अगर बात करें तो लगातार गर्मी देखने को मिल रहा है। ऐसे में अगले दो दिन तक राहत मिलने की उम्मीद नहीं है, ऐसा बताया जा रहा है। सोमवार को राज्य में लू लगने से पंद्रह लोगों की मौत की भी खबरें आई थी। इनमें औरंगाबाद में छः, जहानाबाद में तीन, गया में पाँच, छपरा में एक शख्स की जान गई है। मौसम विभाग ने आज बिहार के नौ जिलों में भीषण गर्मी और लू का रेड alert जारी किया गया है। तो ऐसे में जिस तरीके से लू और भीषण गर्मी को देखते हुए बिहार में रेड alert जारी किया गया है, लोग अपने घर से निकले तो कम निकले, जो ज़रूरी काम है उसी लिए निकले, नहीं तो ऐसे अपने घर से नहीं निकले। और भी तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।